अगर आपके बस Redmi Note 12 Pro है या Redmi का कोई सा भी phone है 12 वगरा तो आप new application को कैसे add कर सकते हैं अपने home screen पे अगर वो खाली app drawer में आपको show कर रहा है आपके home screen पे add नहीं हो रहा है तो इस problem को fix करने के लिए जाएंगे आप setting पे scroll करेंगे home screen पे click कर लेंगे इसके बाद यहाँ पे आपको home screen का option देखने को बिलेगा click कर लेंगे अब यहाँ पे light mode app drawer और यह classic होता है तो आप app drawer पे रखेंगे option को और यहाँ पे scroll करके place new app on the home screen on कर लेंगे तो जो भी play store से application आप download करेंगे वो आपकी home screen पे भी add हो जाएगा इसके बाद back कर लेंगे ठीक तो इस step से आप setting को कर लीजेगा चली मिलते हैं आपको एक next video में तब तक के लिए नमस्कार